हेलो एवरीवन, आवाज़ आ रही है मेरी? Hello everyone, welcome our channel Indian Ayurvedic doctor. आज हमारा सेकंड क्लास है, तो उसका हमारा टॉपिक है आज का दिनचर्या। शुरू करते हैं। दिनचर्या जो आपका चैप्टर है, इसमें सबसे पहले हम सीक्वेंस वाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग ये ये सभी टॉपिक पढ़ेंगे आज। डेफिनेशन क्या होती है दिनचर्या की, दिनचर्या का उद्देश्य क्या है, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है, उषापान क्या है, शरीर चिंता क्या होती है, मल त्याग की विधि क्या होती है, मुख का प्रक्षालन, दंत धावन, जीवा निर्लेखन के बारे में पढ़ेंगे, अंजन, प्रतिमर्श नश्य और आदि जो नशे के भेद हैं उन सब के बारे में, गंडूष कवल के बारे में, तांबुल सेवन, धूमपान, अभ्यंग, उद्वर्तन, उत्सादन, व्यायाम और चंक चंक्रमण, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। स्नान, अनुलेपन, वस्त्रादि धारण, दंड धारण, छत्र धारण, मध्यान्चर्या और दिनचर्या का कॉस्मेटिक इफेक्ट क्या है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ से क्वेश्चन आता किस तरह से है। क्वेश्चन आता है, ये सभी जो डेफिनेशन है दिनचर्या की, इनमें से दो नंबर का क्वेश्चन आता है। दो दो नंबर के क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। और ये जो कॉस्मेटिक इफेक्ट ऑफ दिनचर्या है, यहाँ से पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है। तो ये हुई नंबरिंग की बात। अब पढ़ते हैं चैप्टर। सबसे पहले पढ़ते हैं दिनचर्या की परिभाषा। सबसे पहले बात करते हैं कि दिनचर्या पढ़ क्यों रहे हैं हम। दिनचर्या पढ़ रहे हैं स्वस्थ व्रत में स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, स्वस्थ के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, सिर्फ इसीलिए दिनचर्या पढ़ते हैं। स्वस्थ के स्वास्थ्य, जो व्यक्ति स्वस्थ है उसे अपना स्वस्थ स्वास्थ्य को कंटिन्यू निरोग निरोगी बनाए रखने के लिए एक रूटीन फॉलोअप होता है, उसको करने के लिए उसे अपनी दिनचर्या का पालन करना होता है। जो रूटीन फॉलोअप है उसे दिनचर्या बोलते हैं। तो प्रतिदिन किए जाने वाला आहार विहार और जो चेष्टा होती हैं, जो मनुष्य के लिए हितकर होती हैं, जो उसे आरोग्य प्रदान करती हैं, उसे दिनचर्या कहते हैं। अब है दिनचर्या का उद्देश्य और महत्व। दिनचर्या का उद्देश्य और महत्व वही है जो आयुर्वेद का प्रयोजन है। आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है? स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, आतुरस्य विकार प्रशमन। तो दिनचर्या का जो उद्देश्य है वो होता है स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना, जबकि आतुर के विकार के प्रशमन हो तो क्या होती है, उसकी चिकित्सा होती है। तो जब स्वस्थ व्यक्ति जो होता है खुद के स्वास्थ्य को स्वस्थ करने के लिए, रूटीन को बनाए रखने के लिए, अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, निरोगी बनाए रखने के लिए किसका पालन करता है? दिनचर्या का पालन करता है। आयुर्वेद के प्रयोजन की प्राप्ति के लिए ही क्या होती है? दिनचर्या होती है। स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम की पूर्ति करता है दिनचर्या। सबसे पहला है हमारा ब्रह्म मुहूर्त में जागना चाहिए। तो ब्रह्म मुहूर्त जागरण, यहाँ से आता है दो नंबर का क्वेश्चन। स्वास्थ्य की और आयुष की यानी अपनी आयु की रक्षा के लिए ब्रह्म मुहूर्त में जागना चाहिए। अब सबसे पहले पढ़ते हैं ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है। ब्रह्म मुहूर्त सूर्योदय से, सूर्योदय होने में जब एक घंटा छत्तीस मिनट शेष रहे, यानी कि नाइन्टी मिनट शेष रहे एक तो इस समय से लेके फोर्टी एट मिनट शेष रहने तक की जो बीच का समय होता है सूर्योदय से पहले का, उसे बोल लेते हैं ब्रह्म मुहूर्त। या फिर वन वर्ड में कहें तो सूर्योदय से एक घंटा छत्तीस मिनट यानी कि नब्बे मिनट पहले का समय ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। बस, यानी कि एक घंटे छत्तीस मिनट को ऐसे भी बोल सकते हैं हम, सूर्योदय होने से चार घटी, चार घड़ी का या चार घटी का शेष रहने वाला समय ब्रह्म मुहूर्त कहलाता है। तीनों ही डेफिनेशन करेक्ट है। दोबारा बोल रही हूँ डेफिनेशन, इसमें लिखा है, इसके ऊपर मत जाना, समझ में नहीं आएगा इसलिए बोल रही हूँ, दोबारा डेफिनेशन बोल रही हूँ। ब्रह्म मुहूर्त वो है जब सूर्योदय होने से एक घंटा छत्तीस मिनट या नब्बे मिनट एक ही बात है, से शेष रहे समय और अड़तालीस मिनट शेष रहे समय के मध्य का जो समय होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। फर्स्ट डेफिनेशन थी। वन वर्ड में डेफिनेशन दूसरे में ये आती है, कुछ याद नहीं थे। सूर्योदय होने से चार घटिका शेष का समय, सूर्योदय होने से नब्बे मिनट पहले का समय, या फिर सूर्योदय होने में जब नब्बे मिनट शेष रह गए हों, सुबह पाँच बजे अपन छः, चार बजे के आसपास का समय होता है ये, सुबह सात बजे आठ बजे अपन उठते हैं तो अपन ब्रह्म मुहूर्त कैसे बोलेंगे कि अभी नब्बे मिनट शेष है सूर्योदय होने में, इसका मतलब है कि ये ब्रह्म मुहूर्त चल रहा है। तीनों ही डेफिनेशन एकदम अपनी जगह सही है। अब देखते हैं इसमें क्या लिखा है। सूर्योदय से चार घड़ी यानी कि एक घंटा छत्तीस मिनट शेष से लेकर दो घड़ी यानी कि अड़तालीस मिनट एक मुहूर्त शेष रहने तक का समय, यानी अभी बचा है अड़तालीस मिनट हैं अभी शेष रहने में, और पहले का टाइम एक घंटा छत्तीस मिनट थे शेष थे सूर्योदय होने में, फिर अड़तालीस मिनट बचे हैं, तो इन दोनों का जो बीच का जो समय होता है, इतना जो समय होता है वो ब्रह्म मुहूर्त कहलाता है। ठीक है, अब ब्रह्म मुहूर्त में जो जल का हम पान करते हैं उसे उषा पान कहते हैं।
उषा का मतलब होता है ब्रह्म मुहूर्त या सूर्योदय होने से पहले। ब्रह्म मुहूर्त का एग्जैक्ट मतलब होता है सूर्योदय होने से पहले जो समय माना जाता है वो होता है। तो उषा पान होता है ब्रह्म मुहूर्त या सूर्योदय होने से पहले जो द्रव पानी हम पीते हैं उसे बोलते हैं उषा पान। पान यानी द्रव पीना। सूर्योदय होने से पहले सेवित जलपान को उषा पान कहा जाता है। मात्रा कितनी क्वांटिटी में पीना चाहिए? आठ प्रतिशत की मात्रा में ये जल पीना चाहिए। एक प्रतिशत बराबर होता है एट्टी एम एल, आठ प्रतिशत बराबर होता है six forty M L. Clear? कौन कौन से रोगों में पीना चाहिए? जिसके उदर रोग हो, उदर रोग ग्रहणी हो, अतिसार हो या कोई भी रोग हो, विसूचिका हो, अल्सर हो, आम हो, आमविष हो, कुछ भी हो, उन सब में, अर्श में, स्किन डिसऑर्डर में और मेद रोग के अंदर उषा जलपान का उपयोग किया जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आता है, इम्पोर्टेंट है, ये भी इम्पोर्टेंट है। अब पढ़ते हैं मल त्याग, जो इम्पोर्टेंट होगा साथ ही साथ बताती चलूँगी। मलमूत्र का वेग आने पर या प्रवृत्त होने पर दिन के अंदर उत्तर दिशा में और रात्रि में दक्षिण दिशा में त्याग करना चाहिए। ये मल त्याग की आचार्यों ने दिनचर्या के अंदर विधि बताई है। नियम क्या होते हैं? मौन धारण करते हुए, अन्य कार्यों पर ध्यान नहीं देते हुए, सार्वजनिक स्थानों पर नहीं करना चाहिए और आते हुए वेग को त्याग करना चाहिए, यानी कि वेग संधारण नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है मुख और नेत्र का प्रक्षालन। सबसे पहले सुबह सुबह जब हम उठते हैं तो मुंह और नेत्र धोते हैं अपन उठते ही, तो वो देखते हैं। ग्रीष्म ऋतु और शरद ऋतु में तो शीतल जल से धोना चाहिए मुख, अन्य ऋतु में उष्ण जल से मुख और नेत्र का प्रक्षालन करना चाहिए। को अब मुख नेत्र प्रक्षालन करने के लिए हम द्रव्य का भी उपयोग कर सकते हैं, हम क्वाथ का भी उपयोग कर सकते हैं और हम किसका, जल का भी उपयोग कर सकते हैं। तो कौन-कौन से क्वाथ से और कौन-कौन से जल से मुँह धोते हैं? शीरी वृक्षों के क्वाथ से, जिनके अंदर से, जिन वृक्षों से शीर निकलता है उनसे, दूध से भी मुँह धो सकते हैं। लोद्र आदि का जो क्वाथ है उससे, शीतोदक से यानी ठंडे जल से और उष्ण जल से भी मुख प्रक्षालन कर सकते हैं। इससे लाभ क्या होते हैं? मुख शोष, जितने भी स्किन डिसऑर्डर हैं, मुख शोष है, पीड़िका है, व्यंग है, रक्तपित्त है, इन सब का नष्ट नाश हो जाता है। मुख जो होता है वो सुंदर दिखाई देता है, कॉस्मेटिक इफेक्ट है इसका अपना ही अपन। और नेत्रों की जो ज्योति होती है वो स्थिर हो जाती है। जब भी हम आंखें धोते हैं तो जो शीतल जल से जब आंखें हम धोते हैं तो आंखें क्या होती हैं, आंखों से क्लियर दिखाई देने लगता है, आंखों से जो कफ होता है वो हट जाता है, तो इसलिए ज्योति स्थिर हो जाती है। नेक्स्ट पढ़ते हैं दंत धावन। दंत धावन में सबसे पहले क्या आता है? दातोन आता है। दातोन है, आगे भी हम पढ़ेंगे, धूमपान है, जीवा निर्लेखन है, इन सबको आप पढ़ के आ चुके हो चरक सूत्र स्थान पाँच में, जो मात्रा शीति अध्याय है उन सब में आप इन सबको पढ़ के आ चुके हैं। तो यहाँ हम उतना ही पढ़ेंगे जितना आपके सिलेबस में है और जितना आ सकता है एग्ज़ाम में। सबसे पहले पढ़ते हैं दातोन के लक्षण। दातोन करने के लिए जो हम लकड़ी यूज़ करते हैं, पहले के ज़माने में ब्रश वगैरह इससे नहीं करते थे, पहले करते थे जो वृक्ष की लकड़ी होती है, आज भी करते हैं इनसे, उनसे उप, उनका उपयोग करते हैं। तो जो वृक्ष की हम लकड़ी लेते हैं दातुन करने के लिए, जो दातुन हमारी होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, सबसे पहले पढ़ते हैं उसके बारे में। दातुन होती है बारह अंगुल लंबी। कितने प्रमाण में मोटी होनी चाहिए? कनिष्ठ का अंगुली जितनी मोटी होनी चाहिए, एकदम सीधी होनी चाहिए, किसी प्रकार की कोई गांठ नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, पुरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पुरानी होगी तो रस वीर्य विपाक जो होते हैं जितना आप अपना प्रभाव दिखा पाएंगे वो अपना प्रभाव अच्छे से नहीं दिखा पाएंगे। उत्तम भूमि से उत्पन्न होनी चाहिए, अच्छी भूमि से हमें लेना चाहिए, रस वीर्य से पूर्ण होनी चाहिए वो। चरक जो आचार्य चरक जो बोलते हैं वो बोलते हैं कि तीन रस युक्त दातुन जो होती हैं हम ले सकते हैं, कसाय, तिक्त और कटु। लेकिन आचार्य सुश्रुत ने इसके साथ में मधुर भी जोड़ दिया, उन्होंने चार रस युक्त दातुन लेने को बोला है। अब कषाय द्रव्यों में कषाय जो वृक्ष होते हैं उनमें किसकी दातुन लेते हैं? खदीर की दातुन लेते हैं। तिक्त द्रव्यों में निम्ब वृक्ष की दातुन यूज करनी चाहिए और कटु में करंज की दातुन यूज करनी चाहिए। वहीं मधुर द्रव्य, मधुर जो वृक्ष होते हैं उनके अंदर महुए की जो दातुन होती है या मधुक की जो दातुन होती है वो उपयोग करनी चाहिए। चरक सूत्र पाँच में माता शीत जो अध्याय है उसमें उत्तम दातुन के लिए जो लकड़ियाँ मतलब जो दातुन काम में लेने को बोला है उनके अंदर एक कोटेशन है, करंज का करवीर, अर्क, मालती और कुकुम्बासन यानी असन, अर्जुन, इन सभी की दातुन लेने को बोला है। विधि क्या होती है दातुन करने की? दातुन जो होती है, सबसे पहले जो दातुन हमारे पास है उसको सबसे पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं अपने अगर बाकी जो दांत होते हैं उनसे चबा के। उसके बाद में गम्स को, मसूड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाते हुए ओनली जो दातुन होती है उससे ओनली टीथ पे स्क्रब करते हैं, यानी कि रब करते हैं। तो दातुन के अग्रभाग को दांतों से चबाकर नरम बनाते हैं। उसके बाद में मसूड़ों को नुकसान नहीं पहुंचाते हुए दो कालो, दो कालो शब्द किसके लिए आता है? दातुन के लिए आता है। तो दो कालो यानी कि सुबह और शाम को दातुन करना चाहिए।
आगे है, अब दातुन करने के लिए हम वृक्ष की लकड़ी काम में लेते हैं, यानी दातुन काम में लेते हैं, तो वहीं उनका चूर्ण भी ले सकते हैं और कल्क भी ले सकते हैं। चूर्ण में आता है त्रिफला का, त्रिकटु का, त्रिजात का। शहद और तेल को मिला के भी दातुन करते हैं। दातुन के योग्य वृक्ष कौन कौन से लेंगे? वट है, असन जिसे विजयसार बोलते हैं, अर्क, करवीर, सर्ज, इरिमेद, अपामार्ग और अर्जुन। अभी जो मैंने इससे पहले जो कोटेशन बोला था मात्राशीति अध्याय का सूत्र पाँच का कोटेशन था, करंज, करवीर, अल्क, मांती, कुकुबासन, ये वाला जो कोटेशन था वो उसका है। दातुन के अयोग्य वृक्ष कौन कौन से होते हैं? कौन से वृक्ष की दातुन हमें काम में नहीं लेनी चाहिए? श्लेष्मातक की नहीं लेनी चाहिए। क्यों नहीं लेनी चाहिए? क्योंकि ये चिपचिपा होता है और मुख के अंदर क्या होता है, कफ को बढ़ाने वाला होता है। अरिष्टक की दातुन ने काम में नहीं लेनी चाहिए। विवितक की, बिल्व की दातुन नहीं लेनी चाहिए। बिल्व क्या होता है? एक देव वृक्ष माना जाता है, इसलिए इसकी दातुन काम में नहीं लेते हैं। प्लाश की दातुन भी हम काम में नहीं लेते हैं। तिंदुक की दातुन भी हम काम में नहीं लेते हैं। शिगरू की नहीं लेते। लोद्र की दातुन काम में नहीं ली जाती। शम्मी की नहीं ली जाती। पीपल भी एक देव वृक्ष माना जाता है और पीलू की भी नहीं माना जाती। और एक होता है वृक्ष होता है कौरवीदार, जो कि वामक द्रव्य होता है, वामक वृक्ष होता है, जो कि वमन करवाने वाला ड्रग है एक, उसकी दातुन भी काम में नहीं ली जाती। दातुन करने के लाभ क्या होते हैं? ऊर्ध्व जत्रुगर जो रोग होते हैं उनका शमन होता है। मुख के अंदर जो कफ लिप्त होता है वो क्या होता है, हट जाता है। दांत और जीभ और मुख के मेल और दुर्गंध की नाश हो जाता है। भोजन में रुचि उत्पन्न होती है। कौन कौन से रोग में नहीं करते? श्वास, काश, हिक्का, इन सब में दांतों निषेध है। गले के रोग हो गई, किसी प्रकार का रेनुला हो आदि, जब आप पढ़ेंगे ईएनटी में तो आते हैं ये रोग। तालू के अंदर कोई रोग हो, जीवा के अंदर कोई रोग हो, जैसे क्लेफ्ट लिप है, क्लेफ्ट पैलेट है, इनमें मुखपाक है, अजीर्ण है, दंत रोग है, या मूर्छा या फिर मे, मेद है, इन सब रोगों में हम नहीं करते हैं। नेक्स्ट है जीवा निर्लेखन। दातुन के बाद में ही जीवा निर्लेखन से जीभ को साफ करना चाहिए। जी, जीवा निर्लेखन जो होती है कैसी होती है? यूं यूं होती है। ये कैसी होनी चाहिए? तीक्ष्ण नहीं होनी चाहिए आगे से कभी भी। और क्या होनी चाहिए? टेढ़ी टेढ़ी होती है ये, तीक्ष्ण अग्र नहीं होनी चाहिए। इसके जो अग्र भाग है तीक्ष्ण नहीं होनी चाहिए, ऐसा चरक सूत्र पाँच में लिखा हुआ है।
दंत धावन के बाद में क्या करते हैं, जीवा निलेखनी का उपयोग किया जाता है। चरक में, सुश्रुत में, अष्टांग संग्रह में इसका वर्णन मिलता है, लेकिन अष्टांग हृदय में जिह्वा निलेखनी का वर्णन नहीं मिलता है हमें। अब देखते हैं जीवा निलेखनी जो हम लेते हैं वो काम में, वो कैसी होनी चाहिए। धातु की बनी हुई होनी चाहिए। कौन सी धातु की बनी हुई होनी चाहिए? सोने की, चांदी की, तांबे, पीतल, लोहे या फिर किसी भी वृक्ष की जो टहनी होती है उसकी भी जिह्वा निलेखनी हो सकती है। लंबाई दस अंगुल लंबी होनी चाहिए। दातुन की लंबाई कितनी थी? बारह अंगुल, याद रहेगी। इंपॉर्टेंट है, दातुन भी इंपॉर्टेंट है, जीवा निलेखनी भी इंपॉर्टेंट है। आकार में कैसी होनी चाहिए? टेढ़ी होनी चाहिए, अग्रभाग तेज नहीं होना चाहिए, न अति तीक्ष्णाग्र, ठीक है। जीवा के मल को पीछे से आगे की ओर लाने वाली होनी चाहिए, आगे की तरफ साफ करना चाहिए, ये विधि बताई है इन्होंने, यूं साफ करना चाहिए, ठीक है। लाभ क्या होते हैं? मुख की वीरसता जो होती है वो नष्ट हो जाती है और जीभ पर जमा मेल जो होता है वो साफ हो जाता है, दुर्गंध नष्ट हो जाती है, जीवा और मुख के जो रोग होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। उसके बाद पढ़ते हैं अंजन इंपॉर्टेंट है। हमारे चक्षु के अंदर क्या होता है? अग्नि महाभूत होता है और अग्नित्व होता है, जिसके कारण क्या होती है? दृष्टि होती है और हमें दिखाई देता है। लेकिन अगर कफ आ जाए, कफ की लेयर भी आ जाती है तो हमें क्या होता है? दिखाई नहीं देता, धुंधला दिखाई देता है। इसलिए नेत्र को किससे भय होता है? श्लेष्मा से भय होता है। चक्षु में अग्नित्व प्रधान होता है, अतः उसको हमेशा कफ से विकृत होने का या श्लेष्मा से विकृत होने का क्या होता है? भय रहता है। इसलिए इस कफ के स्रावण के लिए, इस कफ को नष्ट करने के लिए आंख में से स्वस्थ व्यक्ति को अंजन का प्रयोग करना चाहिए। इसके टाइप पढ़ते हैं। दो प्रकार का बताया गया है, सौवीरांजन और रसांजन। सौवीरांजन जो होता है वो क्या होता है? मृदु द्रव्य से बनाया जाता है, इसे नित्य प्रयोग में ले सकते हैं, प्रसाधन कारक होता है, प्रतिदिन प्रयुक्त कर सकते हैं। वहीं रसांजन जो होता है वो तीक्ष्ण गंध युक्त द्रव्यों से बनाया जाता है और ये लेखन कर्म करता है, लेखन कारक होता है। पाँच दिन या आठ दिन में एक बार और ओनली रात को ही प्रयुक्त करते हैं, क्योंकि दिन में जो होता है सूर्य का तेज रहता है, उष्णता रहती है और ये खुद क्या होता है, तीक्ष्ण गुणयुक्त द्रव्यों से बनाया हुआ होता है, इसलिए रसांजन का प्रयोग रात में करते हैं।
किसके द्वारा लगाते हैं अंजन को? शलाका के द्वारा किया जाता है। अब वो जो जिस शलाका से हम अंजन का प्रयोग करते हैं वो कैसी होनी चाहिए? धातु की बनी हुई होनी चाहिए, वैसी जैसी जीवन लेखनी थी, स्वर्ण, ताम्र, लोहे आदि धातु की बनी होती है। स्वर्ण शलाका कौन से क्रम में काम आती है अंजन के? प्रसाधन क्रम में काम आती है। तांबे की शलाका से लेखन क्रम किया जाता है, वहीं लोहे की शलाका से रोपण क्रम किया जाता है अंजन में। अंजन के अयोग्य कौन है? भोजन करने के बाद अंजन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सिर से स्नान करने के बाद कफ ऑलरेडी बढ़ा हुआ होता है तो उसके बाद में शीतलता आ जाती है सिर के अंदर, तो इसलिए सिर से स्नान करने के बाद में शीतलता के कारण क्या होता है, अंजन का प्रयोग नहीं करते हैं। वमन या वाहन से थका होने पर नहीं करते हैं। रात में जागरण होने पे नहीं करनी चाहिए और ज्वर रोगी को अंजन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। लाभ, आंखों में कंडू, कंडू किसके कारण होती है? कफ के कारण होती है, तो उसका क्या होता है? शमन हो जाता है। अत्यधिक मात्रा में दाह है, उसका क्या होता है? शमन होता है और मल जो होता है उसका निकल जाता है वो बाहर। नेक्स्ट है नशा इंपॉर्टेंट। औषध या किसी भी प्रकार के औषध सिद्ध स्नेह को नासिका छिद्र के द्वारा प्रयुक्त किया जाना ही क्या कहलाता है? नासिका के द्वारा औषधीय चूर्ण को नासा में प्रवेश करवाना क्या कहलाता है? नस्यक्रम कहलाता है। चाहे फिर वो चूर्ण हो किसी औषधि का या फिर किसी प्रकार का कोई स्नेह हो। नस्य को नावन भी बोलते हैं, नस्य को नस्य भी बोलते हैं। भेद, अब अलग अलग आचार्यों ने इसके अलग अलग भेद किए हैं, देखते हैं। आचार्य सुश्रुत ने इसको पांच प्रकार का बताया है। सबसे उन्होंने बोला कि नस्य दो प्रकार का है, शिरोविरेचन है और स्नेह नस्य होता है। फिर उन्होंने स्नेह नस्य को दो प्रकार में बांट दिया, एक तो मर्श और एक प्रतिमर्श। स्नेह के द्वारा दिए जा सकते हैं, शिरोविरेचन के द्वारा अवपीड़न नस्य, औषधीय द्रव्यों का चूर्ण अवपीड़न करते हुए उनका स्वरस निकालते हुए। प्रधमन एक छः अंगुल लंबी क्या होती है, खुली दोनों ओर से खुले मुख वाली एक नली होती है जिसके अंदर औषधीय द्रव्य को रखा जाता है यहाँ पे यहाँ पे और फूंक मारते हुए नासा में प्रवेश करवाया जाता है, ठीक है। और एक होता है शिरोविरेचन नस्य। इस प्रकार हो गई ये उनके पांच प्रकार। नेक्स्ट है आचार्य वाग्भट ने। आचार्य वाग्भट ने माना है नस्य तीन प्रकार का।
ये वाला। शिरोविरेचन वीबीएस, शिरोविरेचन नस्य, शमन करने वाला और भृंगण करने वाला। फिर उन्होंने इन्हीं नश्यों को बताया है चार का, कि एक मर्श होता है, एक प्रतिमर्श होता है, एक प्रदमन होता है और एक अवपीड़न होता है, यानी कल्क के रूप में और चूर्ण के रूप में। आपको याद ये करने हैं, ठीक है। चरक आचार्य चरक ने बताया है नस्य पांच प्रकार का, सुश्रुत ने भी पांच प्रकार का बताया, लेकिन सुश्रुत ने शिरोविरेचन नस्य बताया है, इन्होंने शिरोविरेचन नस्य नहीं बताया है, ठीक है। नावन नस्य, अवपीड़न नस्य, धमापन नस्य, धूम धमापन को उन्होंने प्रदमन जो नस्य बोला था आचार्य सुश्रुत ने, वो धमापन ही है। धूम नस्य और एक होता है प्रतिमर्श नस्य। इन्होंने धूम नस्य बताया है, इन्होंने मर्श और प्रतिमर्श को अलग बताया था, शिरोविरेचन बताया था आचार्य सुश्रुत ने, आचार्य चरक शिरोविरेचन नस्य नहीं बताते हैं, ठीक है। अब जो नावन नस्य था उन्होंने उनको बताया चरक ने दो प्रकार का होता है, एक तो स्नेहन करवाता है, एक शोधन करवाता है। स्नेहन कर्म करेगा और एक शोधन करेगा। वहीं अवपीड़न नस्य जो होता है वो भी दो प्रकार का होता है, एक शोधन करने वाला और एक स्तंभन करने वाला। स्तंभन अत्यधिक मात्रा में अगर ब्लीडिंग हो रही है नाक से, या फिर जो रोग होते हैं और भी रोग होते हैं, उन सब के अंदर किससे करवाता है, स्तंभन नशा करवाते हैं। और शोधन नशा जैसे मूर्छा है, इन सब में शोधन नशा उपयोग में आता है। धमापन में रेचन करवाते हैं। और धूम जो होता है वो तीन प्रकार का होता है धूम नस्य, प्रायोगिक, स्नेहिक, वैरेचनिक। प्रायोगिक जो होता है उसके अंदर शमन आता है, शमन द्रव्य, स्नेहिक में तर्पण करवाते हैं और प्रतिमर्श नशा आता है। अब सबसे पहले पढ़ते हैं प्रतिमर्श नशा, क्वेश्चन आता है यहाँ से। मात्रा कितनी होती है प्रतिमर्श नशे की? दो बिंदु या दो बूंद, एक ही बात है। बिंदु क्या होता है? अपनी तर्जनी अंगुली के दो दो पर्व होते हैं, जो तीन पर्व बने हुए होते हैं ना, उनमें से दो पर्व जो होते हैं उनको स्नेह में डुबोकर बाहर निकालने पर जितना स्नेह एक बार में गिरता है उसको बोलते हैं बिंदु। तो हमें प्रतिमर्श नशे की मात्रा कितनी है? दो बिंदु। विधि, सिर को और ग्रीवा को थोड़ा पीछे ले जाते हुए या फिर टेढ़ा करते हुए पलंग पर सिर व गर्दन को पीछे ले जाकर दो बूंद हमें क्या डालना है, प्रतिमर्श नस्य नासा में डालना है। डालने के बाद में क्या होता है, उसे सांस के द्वारा सांस को सांस को खींचते हुए, सांस अंदर लेते हुए उसे पीछे खींचना है। स्नेह की बूंद अगर मुख में आए तो उसे क्या होना है, बार बार में थूकते हैं।
स्नेह प्रतिमर्श नशे के कितने काल होते हैं? चौदह काल होते हैं। इसको आप अपने हिसाब से याद कर सकते हैं कि सबसे पहले सुबह उठेंगे, उठने के बाद क्या करते हैं, सबसे पहले दातुन करते हैं, फिर दातुन करने के बाद में क्या करते हैं, मलमूत्र का त्याग करते हैं, उसके बाद में क्या करते हैं, घर से वो आ, स्नान करते हैं, उसके बाद में क्या करते हैं, अगर वोमिटिंग आ जाती है तो वोमिटिंग, अंजन, ऐसे आप अपने हिसाब से याद कर सकते हैं इन सबको। तो सबसे पहले होता है प्रातःकाल उठने के बाद में, फिर दंत धावन करने के बाद में यानी दातुन करने के बाद में, उसके बाद उसके बाद क्या करते हैं, व्यायाम करते हैं हम, तो व्यायाम के बाद में, उसके बाद क्या करते हैं, सबसे पहले कहीं बाहर जा रहे होते हैं घर के बाहर, तो घर के बाहर जाने से पहले कर लिया, मैथुन के बाद में कर लिया, मार्ग गमन से शांत होने के बाद में, कहीं से बाहर से चल के आए उसके बैठने के बाद में, कवल के बाद में करते हैं, मलमूत्र के त्याग के बाद में। जैसे सबसे पहले उठे उठे, मलमूत्र त्याग किया, दातुन किया, उसके बाद में घर व्यायाम किया, चार तो ये कंटिन्यू ये हो गए, उसके बाद में घर से बाहर गए, उससे पहले घर से बाहर से जाके आए, उसके बाद में मैथुन के बाद में और कवल के बाद में। कवल के साथ ये याद कर लो, अंजन के बाद में, अधोवायु त्याग के बाद में जो मलमूत्र के साथ याद हो जाएगा, भोजन किया उसके बाद में, भोजन किया तो वमन आ गई, तो वमन के बाद में दिन में सो के उठे, दिवा स्वप्न किया उसके बाद में, और एक शाम के, इस तरह से चौदह काल आपको याद करने हैं, आते हैं एग्जाम में। लाभ क्या होता है प्रतिमर्श नस्य का या नस्य का? नेत्र, कर्ण और नासिका के रोग नहीं होते, यानी ऊर्ध्व जत्रुगत रोग नहीं होते हैं। वल्ली, खालित्य, पालित्य, असमय ही बालों का श्वेत हो जाना या किसी बालों का गिरना, तो ये सब रोग नहीं होते हैं। मन्या स्तंभ नहीं होता है, नेक में स्टिफनेस नहीं आती। शिरशूल में लाभ होता है, इंद्रियां निर्मल हो जाती है, प्रॉपरली वर्क करती है, स्वच्छ हो जाती है और बलवान हो जाती है। अब पढ़ते हैं गंडूष और कवल, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है दो नंबर का। ये जो बड़े बड़े आ रहे हैं ना, अंजन है, नस्य है, इनसे पाँच नंबर का क्वेश्चन भी आ सकता है, तो उसी हिसाब से मैटर लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ से तो दो नंबर का आएगा। गंडूष क्या होता है और कवल क्या होता है? मुख में किसी भी द्रव्य की संचारी मात्रा जिससे संचरण किया जा सके वो कहलाती है कवल, और असंचारी मात्रा जिसे मुख में इधर उधर नहीं घुमाया जा सकता उसे कहते हैं गंडूष।
देखो, मुख में किसी द्रव्य की वह मात्रा जो घुमाई जा सके, यानी कि संचारी मात्रा हो गई तो उसे बोलते हैं कवल, और जो नहीं घुमाई जा सके यानी असंचारी मात्रा होती है उसे बोलते हैं गंडूष। लेकिन गंडूष के अंदर हम क्या करते हैं, जो नहीं घुमाई जा सकती, क्वाथ, जल, स्वरस और फांट का उपयोग करते हैं। वहीं कवल के अंदर कल्क का उपयोग किया जाता है। कैसे कवल, कैसे कल्क, ठीक है। मात्रा क्या होती है इनकी? कवल की मात्रा जो होती है वो कितनी होती है? एक कर्ष होती है। गंडूष की मात्रा आधा कर्ष होती है, यानी एक कोल होती है। एक कोल बराबर छः ग्राम और एक कवल बराबर बारह ग्राम। ज़्यादा मात्रा किसकी है? कवल की है। कवल कौन सा है? जो घुमाया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा मात्रा वो है कल कवल इसलिए घुमाया जाता है उसमें कल्क रहता है, और क्वाथ जो होता है पूरा मुंह में भरने के बाद में इधर उधर नहीं घुमाया जा सकता, इसलिए इसकी मात्रा कम है, एक कोल है, छः ग्राम है, ठीक है। यह है छः, यह है बारह। अब गंडूष के भेद कौन से आचार्य ने बताए हैं? आचार्य वाग्भट ने बताए हैं। वहीं कवल के भेद कौन से आचार्य बताए हैं? आचार्य सुश्रुत ने बताए हैं। क्या क्या बताए हैं? आचार्य वाग्भट ने गंडूष के भेद करते हुए बताए हैं कि गंडूष चार प्रकार का होता है, स्नेहिक, शोधन, शमन करने वाला और रोपण करने वाला। किसी भी प्रकार का मुख में कोई व्रण बन जाए तो उसका रोपण कर देगा। वहीं कवल के भेद चार कौन से होते हैं? स्नेहन करने वाला यानी स्नेहिक, शोधन करने वाला, शोधन करने वाला सेम है, इसमें रोपण आएगा, इसमें रोपण आएगा, इसमें लेकिन शमन आएगा तो इसमें क्या आएगा?
हाँ। हाँ
प्रसाधन आएगा। इतना सा डिफरेंस है। क्लियर है? नेक्स्ट है, एक लास्ट पढ़ते हैं धूमपान।
हाँ। या जाती अब बड़ा ठंडा बाटे।
कुछ पूछना है आपको आयुषी?
हम्म।
आज का लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं धूमपान। सबसे पहले पढ़ते हैं इसके लाभ तो छोड़िए, गंडूष और कवल का लाभ क्या होते हैं। गंडूष और कवल से क्या होती है, किसी भी प्रकार से मुख में शुष्कता नहीं रहती, यानी सूखा नहीं रहता मुंह, होठ नहीं फटते, दांतों का क्षय नहीं होता, यानी दांत जल्दी नहीं टूटते, दंत हर्ष नहीं होता और वाणी स्वर जो होता है उनका बल जो होता है वो प्रबल रहता है। उसके बाद पढ़ते हैं धूमपान, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट।
ये सब आप पढ़ के आ चुके हैं। वैसे औषधि द्रव्य से निर्मित धूमवर्ती से निकलने वाले धुएं को मुख में धारण करना क्या कहलाता है? धूमपान कहलाता है। आचार्य चरक ने कितने प्रकार का बताया है? तीन प्रकार का बताया है, स्नेहिक, वैरेचनिक और प्रायोगिक। अब है इनके काल, कितनी बार करना चाहिए वो काल है। वैसे अगर हम काल देखते हैं तो प्रायोगिक धूमपान के काल माने जाते हैं आठ, और दिन में कितनी बार धूमपान करना है वो तीनों के काल हैं अलग अलग। ये थोड़ा पीजी लेवल का हो जाएगा, इतना नहीं जाते हैं अपन। तो दिन में कितनी बार प्रायोगिक धूमपान करते हैं? दो बार, स्नेहिक करते हैं एक बार और विरेचनिक करते हैं तीन से चार बार दिन में। प्रायोगिक धूमपान किसके द्वारा करते हैं? नासा के द्वारा करते हैं। वहीं स्नेहिक धूमपान जो करते हैं नासा और मुख दोनों से करते हैं, और वैरेचनिक धूमपान ओनली नासा से करते हैं। इंपॉर्टेंट है ये, याद रखना। उसके बाद पढ़ते हैं आचार्य सुश्रुत जो थे उन्होंने धूमपान के पांच भेद बताए हैं। तीन तो चरक वाले माने, दो एक्स्ट्रा कौन से माने? कासग्न और वामनीय। उन्होंने दोनों का ही मार्ग क्या बताया? धूमपान करने का मार्ग बताया मुख के द्वारा, नासा मार्ग नहीं, वो नहीं माना इन्होंने। दोनों का ही जो मार्ग बताया, कासग्न और वामनीय धूमपान का मार्ग क्या बताया? मुख के द्वारा बताया। अब सबसे पहले पढ़ते हैं धूम नेत्र और धूमवर्ती किस प्रकार से बनाते हैं वो सब देखते हैं। सबसे पहले धूम नेत्र जिसके द्वारा हम का धूमपान करते हैं वो कैसा होना चाहिए? बारह अंगुल लंबा होना चाहिए। धूम नेत्र है ये, याद रखना, धूमवर्ती नहीं है। या फिर जो धूमवर्ती बनाने के लिए जो सरकंडा लेते हैं ना वो भी बारह अंगुल का ही होता है। अग्रभाग जो होता है वो कोलास्थि यानी बेर की गुठली जो होती है जितना प्रवेश कर जाए उतना होना चाहिए धूमनेत्र का अग्रभाग। सीधा होना चाहिए, त्रिकोश यानी कि तीन जगह से मुड़ा हुआ होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए उसका जो पाइप होता है वो। स्वर्ण और रजत की धातु से युक्त होना चाहिए। क्यों होना चाहिए इतना? ताकि यहाँ से जो एकदम तीव्र वेग होता है वो क्या होता है, यहाँ तक आते आते इन प्रभावों के कारण क्या होता है, थोड़ा शांत हो जाता है, इसके कारण इतना तीक्ष्ण नहीं रहता फिर वो, इसलिए इसमें तीन पर्व होते हैं या तीन कोश होते हैं। धूमवर्ती कैसे बनाते हैं? सबसे पहले धूमवर्ती बनाने के लिए क्या करते हैं, बारह अंगुल लंबा क्या होता है, एक सरकंडा होता है, ठीक है। इसके ऊपर आठ अंगुल जितना क्या करते हैं, जो अपने पास द्रव्य है, कुष्ठ है, तगर है, जो भी द्रव्य है हमारे पास, जो वातगन है या फिर जिस भी स्नेहिक द्रव्यवर्ती बना रहे हैं तो स्नेहिक द्रव्य लेते हैं, जैसे मज्जा लेते हैं, वसा लेते हैं, ये सब जो द्रव्य हैं हमारे पास, इनके क्या करते हैं, पांच बार इस सरकंडे पर लेप करते हैं। और लेप कैसा करते हैं, जो बीच में से तो मोटा हो और किनारों से क्या हो, पतला हो, जैसा जो होता है ना उस आकार का लेप हम उस पर करते हैं उस प्रकार से। और कितने प्रमाण की मोटी होती है, अंगुष्ठ प्रमाण की मोटी होती है, ठीक है। तो ऐसे बनाते हैं धूमवर्ती।
आठ अंगुल लंबी होनी चाहिए, क्योंकि सरकंडा कितना था? बारह अंगुल था, तो धूमवर्ती कितनी है? आठ अंगुल लंबी है। कितनी बार लेप किया है औषधि द्रव्यों का? पांच बार लेप किया है। कितनी मोटी है? अंगुष्ठ प्रमाण में मोटी है। कैसी बनाई थी? जो क्या आकार की बनाई थी, जो बीच में से मोटी हो, साइड में से क्या हो, किनारों से पतली हो। अब करते कैसे हैं धूमपान? करते से सबसे पहले मुख से करते हैं, फिर नासिका से करते हैं। मुख और नासिका से कैसे भी करो धूमपान, लेकिन हमेशा निकालना तुम्हें उसे मुख से ही है, कभी भी नासा से उसे नहीं निकालते धूम को। नासिका से नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि अगर वो प्रतिलोम गया तो वो सिर में जाएगा और दृष्टि को क्या करेगा, वो नष्ट कर देगा धूमपान। इसलिए धूमपान चाहे मुख से करो चाहे नासा से करो, हमेशा उस धुएं को निकालना कहाँ से है? मुख से निकालना है, नासा से नहीं निकालना है। फिर है अयोग्य। कौन कौन से विकार में करते हैं? वात और कफज विकार में करते हैं, लेकिन पित्तज विकार में कभी भी धूमपान नहीं करते हैं। तो पित्तज विकार में नहीं करते हैं, रक्त पित्त में नहीं करते हैं, पित्तज विकार है। मद में, मूर्छा में, दाह, पिपासा इनमें नहीं करते, पांडु में नहीं करते, प्रमेह में नहीं करते, उदर, आदमान इनमें नहीं करवाते। बालक को, वृद्ध को, दुर्बल को और विरेचन के बाद में धूमपान कभी नहीं करते, हमेशा वमन के बाद ही धूमपान करवाते हैं। गर्भिणी को क्षत क्षीण में और उरह शत के अंदर कभी भी धूमपान नहीं करवाते हैं। अब आते हैं धूमपान के काल या फिर प्रायोगिक धूमपान के काल कितने होते हैं? आठ होते हैं। स्नान के बाद सबसे पहले करो सो के उठने के बाद पहला, दूसरा करो।